दोस्तों, आज की क्लास में हम limit fit and tolerance chapter से मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट को क्लियर करेंगे, देन उससे related very most important MCQ को क्लियर करेंगे। सो फ्रेंड, अगर आपने अभी तक पिछली क्लास की वीडियो को वॉच नहीं किया है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एनसीएल टेक्नीशियन की प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, आप वहां से लिंक को ओपन करके उस प्लेलिस्ट में जो भी क्लासेस अपलोड की गई हैं उन सभी क्लासेस को एक बार ज़रूर वॉच कीजिएगा, क्योंकि वो सभी क्लासेस आपके एनसीएल टेक्नीशियन एग्जाम के लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। और फ्रेंड, आज की class NCL technician fitter Turner machinist की 14 क्लास है, यानी कि क्लास नंबर 14। तो चलते हैं लिमिट फिट्स एंड टॉलरेंस को समझ लेते हैं, आखिर ये किस चिड़िया का नाम है। दोस्तों, वीडियो के अंत तक हमारे साथ ज़रूर बने रहिएगा और लाइक और शेयर भी करते जाइएगा। सबसे पहले हम दोस्तों समझ लेते हैं कि टॉलरेंस क्या होता है। टॉलरेंस फ्रेंड, किसी जॉब की उच्च सीमा साइज और निम्न सीमा साइज के डिफरेंस को टॉलरेंस कहते हैं। इंग्लिश में देख लेते हैं कि difference between the high limit size and low limit size is called tolerance. इसको शॉर्टकट में कैसे याद करना है कि high limit size and low limit size, low limit size equal to tolerance. I hope ये क्लियर हो गया होगा। इसके एग्जाम्पल को हम देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप समझ लीजिए कि आपके पास कोई जॉब है जिसका साइज 50 mm दिया गया है, जैसे कि ये, और उसकी जो लिमिट दे दी गई है वह आपकी प्लस माइनस में 0.02 mm। तो फ्रेंड, इसका हाई लिमिट साइज हम कैसे निकालेंगे? हाई लिमिट साइज को निकालने के लिए हम 50 में 50 में हम पॉइंट जीरो टू को ऐड कर देंगे। तो जब सब फ्रेंड इसको हाई लिमिट साइज निकालने के लिए हम 50 में यानी कि 50 में जीरो दशमलव जीरो दो को ऐड कर देंगे तो आपका आ जाएगा, हाई लिमिट आ जाएगी दोस्तों आपकी 50 यानी कि 50.02 mm। फिर लो लिमिट कैसे निकालेंगे? लो लिमिट साइज को निकालने के लिए हम बेसिक साइज से आपकी जो टॉलरेंस दी गई है लो लिमिट साइज उसको हम लेस कर देंगे। तो 50 में से हम माइनस जीरो पॉइंट जीरो टू को लेस करेंगे तो ये आपका आ जाएगा 49.98। अब कह क्या रहा है कि high limit size and low limit size के डिफरेंस को हम टॉलरेंस कहते हैं, यानी कि इसके अंतर को इसमें से हम इसको जब लेस करेंगे तो ये आपका आ जाएगा zero point zero four M M. I hope आपको टॉलरेंस अच्छे से क्लियर हो गया होगा। फिर आपका इसी तरह से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि आपको चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे, फिर उसमें से पूछ लिया जाएगा कि निम्न में से कौन सा टॉलरेंस के अंतर्गत है। इसका क्वेश्चन मैं आप आगे आपको मिलेगा। तो आप इसमें ये समझ लीजिए 49.98, 49.99, 50, 50.01, 50.02, ये सभी जॉब के ये सभी साइज जो हैं वो सही हैं और साइज के अंतर्गत आते हैं। तो फ्रेंड थोड़ा सा हम टॉलरेंस को देने की पद्धति यानी कि सिस्टम ऑफ टॉलरेंस को समझ लेते हैं। फ्रेंड ये सभी चीज़ें आप अच्छे से समझते चलिएगा, तभी आपको एमसीक्यू के क्वेश्चन को सॉल्व करने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। अगर आप इसको अच्छे से वॉच नहीं करेंगे, अच्छे से क्लियर नहीं करेंगे तो आपको एमसीक्यू के क्वेश्चन को सॉल्व करने में प्रॉब्लम होगी। उसमें मैं आगे सिर्फ ऑप्शंस को क्लियर करते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाऊंगा। तो प्लीज़ आप सभी इसको अच्छे से क्लियर करते चलिएगा। कोई पॉइंट अगर आपसे मिस हो जाता है तो उसे आप फिर से एक बार फॉरवर्ड करके वीडियो को फिर से देख लीजिएगा। तो फ्रेंड आपकी जो टॉलरेंस को देने की जो पद्धति होती है यानी सिस्टम ऑफ टॉलरेंस, वह टू टाइप्स की होती है, यानी कि टू दो सिस्टम होते हैं। फर्स्ट होता है आपका यूनिलेटरल टॉलरेंस एंड सेकंड होता है आपका बाईलेटरल टॉलरेंस। यूनिलेटरल टॉलरेंस क्या होता है इसको हम समझ लेते हैं। यूनिलेटरल टॉलरेंस में आपका जो बेसिक साइज होता है, यानी कि इस पद्धति में टॉलरेंस जो होता है वह बेसिक साइज पर केवल एक ही ओर दी जाती है। जैसे आपका बेसिक साइज हो गया 50 और इसका जो टॉलरेंस दिया जाएगा वह माइनस में 0.02 रहेगा और दूसरा जो टॉलरेंस रहेगा वो भी माइनस में 0.05। कहने का सेंस यही हुआ कि इस यूनिलेटरल टॉलरेंस में जो आपका बेसिक साइज पर जो टॉलरेंस दी जाती है वो एक सिस्टम में, एक पद्धति में दी जाती है। यानी कि आपका जो यूनिलेटरल टॉलरेंस होगा वो एक ही ओर प्लस में या फिर एक ही ओर माइनस में दिया रहता है। और फ्रेंड बायलेटरल टॉलरेंस क्या होता है कि बायलेटरल टॉलरेंस में जो आपका बेसिक साइज होता है बेसिक साइज पर दोनों ओर दी जाती है। यह आपका प्लस और माइनस दोनों में व्यक्त होता है। Unilateral tolerance one side, bilateral tolerance two side. Unilateral tolerance को फ्रेंड हम एग्जाम्पल से भी समझ लेते हैं कि यूनिलेटरल टॉलरेंस it means एक तरफा सहिष्णुता। टॉलरेंस को हिंदी में हम सहिष्णुता बोलते हैं। तो इसमें क्या होता है, इस पद्धति में जॉब के बेसिक साइज के केवल एक ही तरफ टॉलरेंस दी जाती है, आपकी माइनस और प्लस दोनों में किसी में से एक हो सकती है। फॉर एग्जांपल जैसे आपका हो गया बेसिक साइज हो गया 25 मिलीमीटर, तो आपका यह यूनिलेटरल टॉलरेंस हो जाएगा।
जैसे आपका फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये आपका है बेसिक साइज 25 mm और इसमें आपका दे दिया गया माइनस में 0.1 और फिर माइनस में आपका 0.2, तो यह क्या होगा आपका, ये आपका यूनिलेटरल टॉलरेंस होगा। और फिर दूसरा एग्जांपल देख ले, जैसे आपके पास कोई जॉब है उसका बेसिक कोई ड्राइंग दी गई है, एक मिनट, बायलेटरल टॉलरेंस क्या होता है, जैसे आपके पास कोई बेसिक साइज 50 mm का, इस पर टॉलरेंस दी गई है प्लस में पॉइंट जीरो टू एम एम और प्लस में ही पॉइंट जीरो फाइव एम एम, तो ये आपका यूनिलेटरल टॉलरेंस होता है। और सेम इसी तरह बायलेटरल टॉलरेंस में क्या होता है, बायलेटरल टॉलरेंस में आपका जॉब का बेसिक साइज 50 एम एम और जो उसकी टॉलरेंस दी गई है वह प्लस में 0.5 और माइनस में 0.2, तो ये आपका बायलेटरल टॉलरेंस हो जाएगा। I hope आपको टॉलरेंस पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और फ्रेंड मौलिक टॉलरेंस यानी कि फंडामेंटल टॉलरेंस भारतीय मानक पद्धति, it means Indian standard system के अकॉर्डिंग फिफ्टी फाइव हंड्रेड मिलीमीटर व्यास की सॉफ्ट होल में विभिन्न फिट के लिए 18 फंडामेंटल टॉलरेंस श्रेणियाँ होती हैं, जो कि I T one, I T zero, I T one से लेकर I T सोलह नंबरों तक व्यक्त की जाती है। इसका क्वेश्चन भी आपको एम सी क्यू में मिलेगा, वहाँ पर ये आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। फिर इसमें फिर आता है कि आपका टॉलरेंस साइज, तो टॉलरेंस साइज इसमें फंडामेंटल डेविएशन, टॉलरेंस का ग्रेड और बेसिक साइज दिया होता है। फॉर एग्जांपल आपका जॉब आपका दिया गया है कि डायमीटर, ये जो आपका साइन है डायमीटर का साइन ये फाइव फिर एच सेवन से अभिप्राय पूछ लिया गया है। तो आपका जो होल का बेसिक साइज होगा वह 50 मिलीमीटर और फंडामेंटल डेविएशन जो है वह कैपिटल एच और यहाँ पे जो टॉलरेंस की ग्रेड है वह सेवन नंबर से शो की गई है। चलते हैं नेक्स्ट, देखते हैं क्या है। नेक्स्ट आपका है सॉफ्ट से रिलेटेड। यहाँ पर फ्रेंड जो, जो जॉब सॉफ्ट का बेसिक साइज दिया गया है, देखिए उसमें क्या था, एच था, तो आपका जो होल होता है होल को हम कैपिटल से शो करते हैं और जो आपका सॉफ्ट होता है उसे स्मॉल से शो करते हैं। तो आपका सॉफ्ट, सॉफ्ट का बेसिक साइज 50 मिलीमीटर व्यास और फंडामेंटल डेविएशन है वह आपका ई सबसे शो किया गया और टॉलरेंस की ग्रेड है जो वह आठ नंबर से व्यक्त की गई है, व्यक्त की गई है। टॉलरेंस जोन क्या होता है फ्रेंड, हाई लिमिट और लो लिमिट के डिफरेंस को टॉलरेंस जोन कहते हैं। टॉलरेंस जोन के माप में बिना किसी साइज का जॉब सही होगा।
फिर बारी आ, फिर बारी आती है अलाउंस की। अलाउंस क्या होता है फ्रेंड, ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन उन्हीं को मैंने पीडीएफ में ऐड किया है। तो अलाउंस क्या होता है कि दो फिट होने वाले पुर्जों के साइज के अंतर को अलाउंस कहते हैं। आपका जो यह डिफरेंस होता है ये जानबूझकर इच्छित फिट को प्राप्त करने के लिए रखा जाता है। It means shaft के मिनिमम साइज एंड होल के मैक्सिमम साइज के डिफरेंस को ही अलाउंस कहते हैं। ये आपका जो होता है ये पॉजिटिव और निगेटिव दोनों में हो सकता है। ये आपका फिट की किस्म पर निर्भर निर्भर होता है। इंग्लिश में देख लेते हैं दोस्तों कि the gap between two matching parts is called allowance अथवा the permissible difference in two matching parts to obtain a certain type of fit is called allowance. Allowance का आप जो टाइप्स होता है वह टू टाइप्स का होता है। फर्स्ट होता है आपका मैक्सिमम अलाउंस एंड सेकंड होता है आपका मिनिमम अलाउंस। मैक्सिमम अलाउंस क्या होता है दोस्तों कि होल के सबसे बड़े माप, यानी कि होल का जो मैक्सिमम साइज है और शाफ्ट का जो मिनिमम साइज है उसका जो डिफरेंस होता है वह आपका मैक्सिमम अलाउंस कहलाता है। अर्थात अधिकतम अलाउंस प्राप्त करने के लिए होल के हाई लिमिट साइज में से सॉफ्ट के लो लिमिट साइज को घटाया जाता है। इसमें होल साइज को सॉफ्ट साइज से बड़ा रखा जाता है। आपका जो अधिकतम अलाउंस होता है ये ऑलवेज पॉजिटिव में होता है, जैसा कि आपका रनिंग फिट में पाया जाता है। इसको हम थोड़ा फ्रेंड फिगर से क्लियर कर देते हैं, फिगर से समझ लेते हैं। जैसे आपका ये दिया गया है, यहाँ पर जो आपका होल का अधिकतम साइज दिया गया है वह है 25। मैक्सिमम होल साइज आपका है वह 25.09 mm। और जैसा कि यहाँ पे भी दिया गया है, तो फिर उसके बाद हम देख लेते हैं होल का जो मिनिमम साइज यानी कि low limit size of hole वह दिया गया है। फिगर में देखते हैं, वह ये है 25.075 मिलीमीटर। और शॉफ्ट का जो अधिकतम व्यास है, शॉफ्ट का अधिकतम व्यास वह दिया गया है 25 पॉइंट, मैक्सिमम शाफ्ट साइज है वह आपका 25.060 एंड शॉफ्ट का जो न्यूनतम साइज है वह आपका है 25.05। और फ्रेंड अधिकतम अलाउंस का जो डेफिनेशन होता है वह क्या होता है कि अगर आपको इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं तो आप इसे यानी कि इस, इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है, उसमें आपको अधिकतम अलाउंस पूछ लेगा फिगर देके। तो अधिकतम अलाउंस की डेफिनेशन क्या होती है कि हाई लिमिट साइज में से हम शॉफ्ट के लो लिमिट साइज को घटा देते हैं तो उससे हम क्या प्राप्त कर लेते हैं, मैक्सिमम अलाउंस। तो इसको हम देख लेते हैं।
अधिकतम अलाउंस, तो होल का जो हाई लिमिट साइज है वह आपका है 25.099 mm एंड शाफ्ट का जो लो लिमिट साइज है वह आपका है 25.050। तो जब इस वैल्यू से हम 25, एक मिनट, हमें अधिकतम अलाउंस निकालने के लिए 25 यानी कि होल के अधिकतम साइज में से हम शाफ्ट के न्यूनतम साइज को लेस करेंगे तो आपका मैक्सिमम अलाउंस निकल कर आ जाएगा। तो 25.050, जब इस वैल्यू को इस, इस 25.099 में से 25.050 को लेस करेंगे तो आपका आ जाएगा 0.049, ये आपका अधिकतम अलाउंस आ जाएगा। फिर देख लेते हैं न्यूनतम अलाउंस क्या होता है। न्यूनतम अलाउंस होल के फ्रेंड डेफिनेशन को आप क्लियर कर लेंगे तो अगर इससे रिलेटेड आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन आते हैं तो आप न्यूमेरिकल क्वेश्चन को भी अच्छे से क्लियर कर लेंगे। अगर फ्रेंड अगर आपको फिर भी इस क्वेश्चन में कोई डाउट्स या कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में आप हमारे व्हाट्सअप मैसेज करके डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। तो इसमें क्या है कि होल के सबसे छोटे माप और शाफ्ट के सबसे बड़े माप के न्यूनतम अलाउंस कहते हैं, अर्थात इसमें होल साइज को सॉफ्ट साइज से कम रखा जाता है। और ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि जो आपका मिनिमम अलाउंस होता है वह सदैव होता है, तो दोस्तों वह आपका सदैव निगेटिव अलाउंस होता है और यह फोर्स अथवा श्रिंकेज फिट में होता है। इसे प्राप्त करने के लिए यानी कि न्यूनतम अलाउंस को फाइंड आउट करने के लिए होल के लो लिम-, लो लिमिट साइज और सॉफ्ट के हाई लिमिट साइज को घटाया जाता है, यानी कि सब्सट्रैक्ट किया जाता है। It means minimum allowance equal to hole का low limit size then shaft का हाई लिमिट साइज। ये आपका होल का हो गया और ये आपका शाफ्ट का हो गया, तो इसमें आपका मिनिमम अलाउंस निकल कर आ जाएगा। इसको हम फिगर से क्लियर कर लेते हैं। फिगर में दिया गया है आपका जो होल का हाई लिमिट साइज है वह आपका दिया गया है 30.050 एंड आपका जो शाफ्ट का अधिकतम व्यास है वह आपका दिया गया है 30 पॉइंट, यानी कि मैक्सिमम शाफ्ट साइज है वह आपका 30.089 mm और आपका मिनिमम होल साइज है वह आपका 30.40 और मिनिमम शाफ्ट साइज है वह आपका 30.075। और हमको फाइंड आउट क्या करना है, हमको फाइंड आउट करना है कि शॉफ्ट का न्यूनतम अलाउंस। तो इसमें क्या करेंगे दोस्तों, तो फ्रेंड शॉफ्ट के मिनिमम अलाउंस को फाइंड आउट करने के लिए हम होल, होल के लो लिमिट साइज यानी कि मिनिमम लिमिट साइज जो आपका है 30.040 और फिर है उसमें से हम सॉफ्ट के हाई लिमिट साइज यानी कि 30.089 को लेस कर देंगे, यानी कि सब्सट्रैक्ट कर देंगे तो आपका आ जाएगा वह माइनस में 0.049 मिलीमीटर। I hope आपको ये दोनों पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। तो फ्रेंड पढ़ते हैं टॉलरेंस और अलाउंस में हम थोड़ा सा डिफरेंस को समझ लेते हैं। इससे भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि टॉलरेंस क्या होता है, किसी पार्ट की अधिकतम यानी कि किसी पार्ट की मैक्सिमम व मिनिमम एक्सेप्टेबल साइज के डिफरेंस को, यानी कि साइज के मैक्सिमम लिमिट व न्यूनतम लिमिट के डिफरेंस को हम टॉलरेंस कहते हैं। बट उसी जगह अलाउंस क्या होता है कि किसी भी फिट को प्राप्त करने के लिए शॉफ्ट की मैक्सिमम साइज एवं होल की मिनिमम साइज में जो डिफरेंस आता है वह आपका अलाउंस होता है। और टॉलरेंस क्या होता है, टॉलरेंस बेसिक नॉमिनल या बेसिक साइज पर डिपेंड होता है और अलाउंस क्या होता है वह फिट की प्रकार पर आधारित होता है, यह लिमिट से संबंध रखता है। थर्ड डिफरेंस क्या है कि यह एक ही जॉब के अलग-अलग साइज पर भिन्न-भिन्न हो सकता है, लेकिन अलाउंस जो है यह दो मेटिंग पार्ट्स पर दिया जाता है, यह पॉजिटिव या निगेटिव होता है। ये आपका परमिसिबल छूट है और यह आपका एक वास्तविक छूट है। फिट देख लेते हैं, फिट क्या होता है दोस्तों कि एक दूसरे में आवश्यकता अनुसार दो असेंबल होने वाले पुर्जों के मेल को फिट कहते हैं। It means दो मैटिंग वाले पार्ट्स के आपसी रिलेशन को हम फिट कहते हैं। भारतीय मानक पद्धति में फिट्स जो है आपका तीन भागों में विभाजित किया गया। फर्स्ट है आपका क्लियरेंस फिट, सेकंड है आपका इंटरफेरेंस फिट एंड थर्ड है आपका ट्रांजिशन फिट। आपका क्वेश्चन इस तरह से बन सकता है कि भारतीय मानक पद्धति में फिट्स को किन भागों में डिवाइड किया गया है, तो वह आपका clearance fit, interference fit, transition fit. ये भी आपका क्वेश्चन एमसीक्यू में मिलेगा। फिर बारी आती है फिट के लिए अलाउंस देने की पद्धति, जो कि एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। आपका जो फिट को अलाउंस देने की जो पद्धति है, सिस्टम है, वह आपकी टू टाइप्स की होती है। फर्स्ट होती है आपकी होल बेसिस सिस्टम, सेकंड होता है आपका soft basis system. Hole basis system में क्या होता है कि इस सिस्टम में होल के साइज को कांस्टेंट रखा जाता है और केवल होल को ही हम बेस मानकर अलाउंस देते हैं। It means विभिन्न प्रकार की फिट प्राप्त करने के लिए सॉफ्ट के साइज को मिनिमम या मैक्सिमम रखा जाता है और होल यानी कि होल के डायमीटर को घटाया या बढ़ाया नहीं जाता है। सॉफ्ट बेसिस सिस्टम में क्या होता है? सॉफ्ट बेसिस सिस्टम में हम सॉफ्ट को बेस मानते हैं और डिफरेंट टाइप के फिट प्राप्त करने के लिए होल के डायमीटर को कम या अधिक रखते हैं। और फ्रेंड आपका जो सॉफ्ट बेसिस पद्धति है वह बहुत ही विशेष कार्यों के लिए अपनाई जाती है। और आपका जैसे ड्रिल और रीमर के साइज को कम या अधिक नहीं किया जाता, इसीलिए हम होल के साइज को शुद्ध मान लेते हैं। अगला टॉपिक है आपका कि different limit and fit system. वैसे तो वर्ल्ड में बहुत सी लिमिट और फिट की पद्धतियां हैं, परंतु इनमें सबसे अधिक प्रचलित पद्धतियां निम्नलिखित हैं। आपके इंडिया में यानी कि हमारे इंडिया में जो बी आई एस और बी एस आई, ये आपका जो दो मेन सिस्टम है ये बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और यही दोनों पद्धतियां ज़्यादा अपनाई जाती है। और थर्ड है आपका I S O, international standard organisation system of limits. Nominal size क्या होता है? इन पद्धतियों को जान, जानने से पूर्व निम्नलिखित टर्म्स को जानना अति आवश्यक है। नॉमिनल साइज क्या होता है कि किसी पार्ट के ओरिजिनल अथवा थियोरेटिकल साइज को नॉमिनल साइज या बेसिक साइज कहते हैं। इसी को बेस मानकर लिमिट्स दी जाती है। इंग्लिश में देख लेते हैं कि the size with reference to which the limits of size are fixed is called basic और नॉमिनल साइज। एक्चुअल साइज क्या होता है कि the size of part as may be found by measurement, कि बने हुए जॉब को मापने पर जो साइज प्राप्त होता है वही आपका एक्चुअल साइज होता है। सो I hope आपको सभी पॉइंट अच्छे से क्लियर हो रहे होंगे। अब हम देख लेते हैं लिमिट्स। लिमिट क्या होता है कि permissible variation on the nominal size is known as limit. Hindi में क्या है कि जॉब को बेसिक साइज से कुछ कम अधिक बनाने की छूट को ही हम लिमिट कहते हैं। ये आपकी स्वीकृत छूट जो होती है वह बेसिक साइज पर कम या ज़्यादा अथवा दोनों में दी जाती है। इसे हम प्लस अथवा माइनस चिन्हों द्वारा शो करते हैं। इसको हम फिगर के द्वारा समझ लेते हैं। फॉर एग्जांपल आपका कोई जॉब दिया गया है, सॉफ्ट है, उसका बेसिक साइज 50 मिलीमीटर है और उस पर जो टॉलरेंस दी गई है वह प्लस माइनस में 0.02 मिलीमीटर है। तो 50 मिलीमीटर बेसिक साइज छूट वाले सॉफ्ट को 50 में से हम माइनस जीरो पॉइंट जीरो टू को लेस करेंगे तो आपका आ जाएगा 49.98। और 50 में हम जब 0.02 को प्लस करेंगे तो आपका 50.02 आएगा। It means कहने का सेंस ये है कि 50.02 और 49.98 के अंदर आपका जो जॉब बनेगा वह साइज में होगा और वह स्वीकृत भी होगा।
लिमिट्स का मेन मतलब यही होता है। तो जो आपकी जो छूट दी गई है वह आपकी 0.02 मिलीमीटर की छूट दी गई, यही आपकी लिमिट होती है। लिमिट आपका दोस्तों दो प्रकार का होता है। फर्स्ट होता है आपका हाई लिमिट, सेकंड होता है आपका लो लिमिट। हाई लिमिट क्या होता है कि बेसिक साइज जितना अधिक बनाने की एक्सेप्टेबल छूट दी जाती है वह आपका हाई लिमिट या मैक्सिमम लिमिट होता है। फॉर एग्जांपल आपका जो सॉफ्ट दिया गया है उसका बेसिक साइज 50 मिलीमीटर है और आपकी जो लिमिट दी गई है वह प्लस माइनस यानी कि 0.02 मिलीमीटर है। लेकिन हमें यहाँ पर क्या वैल्यू, किस वैल्यू को फाइंड आउट करना, हाई लिमिट को फाइंड आउट करना है। तो हम क्या करेंगे, 50.00 मिलीमीटर में हम 0.02 मिलीमीटर को ऐड करेंगे तो आपकी आ जाएगी वैल्यू 50.02 मिलीमीटर। तो यही आपका हाई लिमिट है। और लो लिमिट क्या होता है, लो लिमिट में से हम 0.02 को लेस करेंगे तो वह आपका आ जाएगा 49.98। आई होप आपको सभी पॉइंट्स अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। तो चलते हैं हम इसके मोस्ट इम्पॉर्टेंट यानी कि very very most important MCQ को देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि the difference between the maximum and minimum size allowed in manufactured components is called. उत्पादन किए कंपोनेंट में अधिकतम और न्यूनतम स्वीकृत साइजों के बीच अंतर को कहते हैं। क्लियरेंस कहते हैं, अलाउंस कहते हैं, टॉलरेंस या फिर आपका लिमिट। तो friend maximum and minimum size वह आपका टॉलरेंस कहलाता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कह रहा है कि the measured size of the dimension of a component is called. किसी कंपोनेंट की मापी गई डायमेंशन के साइज को क्या कहते हैं? Basic size, nominal size, allowed size या आपका एक्चुअल साइज। तो दोस्तों वह आपका एक्चुअल साइज यानी कि वास्तविक साइज कहलाता है। थर्ड क्वेश्चन क्या है कि a pin is fitted in a hole, the tolerance zone of the pin is entirely above that of hole, the fit obtained will be. किसी होल में आपका एक पिन फिट है, पिन की जो टॉलरेंस जोन है वह होल से पूर्णतया ऊपर है, तो प्राप्त किया गया फिट होगा क्लियरेंस फिट होगा, ट्रांजिशन फिट होगा या आपका इंटरफेरेंस फिट या नन ऑफ these. तो फ्रेंड पिन की जो टॉलरेंस जोन है वह होल से पूर्णतया ऊपर है, तो इस तरह की फिट आपकी इंटरफेरेंस फिट होती है। सी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है कि in the drawing the dimension of a shaft is shown forty zero point zero six eight और zero point zero forty two M M, which size of shaft is not within the tolerance. Question क्या कह रहा है कि एक ड्राइंग में शाफ्ट की दर्शाई गई डायमेंशन फोर्टी और वैल्यू जो है ये है मिलीमीटर है, निम्नलिखित में से शाफ्ट का कौन सा साइज टॉलरेंस में नहीं है। तो ऑप्शन है fourteen point zero six eight, second option है forty point zero nine six and third option है forty point zero zero M M and third fourth option है thirty nine point nine nine eight M M. तो दोस्तों हमें इसमें आपका क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, टाइपिंग मिस्टेक हो गई है। जो आपका ये वैल्यू दी गई है वो वैल्यू कुछ इस तरह से दी गई है, तभी आपका ये ऑप्शन है जो वो मैच करेंगे। फोर्टी है वो आपकी जो टॉलरेंस दिया गया है वह प्लस में zero point zero six eight और सेकंड जो है वह आपका माइनस में zero point zero zero point zero four two. एक मिनट मैं फिर से क्लियर कर लिख देता हूँ। फोर्टी प्लस में zero point zero six eight minus में zero point zero four four two. तो इसके अकॉर्डिंग आपको ये बताना है कि दिए गए ऑप्शन में कौन सा साइज शाफ्ट का कौन सा साइज टॉलरेंस में नहीं है। तो आपका इस वैल्यू के अकॉर्डिंग ए ऑप्शन आपका टॉलरेंस जोन में है, बी जो ऑप्शन है वह टॉलरेंस में नहीं है, सी ऑप्शन दिया गया है फोर्टी एम एम, ये भी आपका टॉलरेंस में है, डी ऑप्शन जो है वह आपका ये भी टॉलरेंस में है। तो इस क्वेश्चन में आपका बी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है कि in the drawing the dimension of a hole is shown forty zero point zero two eight M M, which size of the following is within tolerance. एक ड्राइंग में होल की दर्शाई गई डायमेंशन मिलीमीटर आपकी जो वैल्यू दी गई वो ये दी गई। ये भी फ्रेंड आपका टाइपिंग मिस्टेक हो गया है। यहाँ पे वैल्यू होगी वह होगी फोर्टी प्लस में zero point zero two eight और प्लस में आपका zero point zero four zero. तो टॉल इस वैल्यू को आप देख लीजिए, कहीं नोट कर लीजिए, यानी कि दो ये जो दोनों वैल्यू है ये दोनों प्लस में है। इसको मैं क्लियर कर देता हूँ, अब ऊपर भी डिस्कस किया तो मैं फिर से अगेन बता देता हूँ कि इसमें पूछा गया है कि कौन सा साइज टॉलरेंस में है। तो टॉलरेंस निकालने के लिए क्या करते हैं कि हाई लिमिट साइज और लो लिमिट साइज वो डिफरेंस होता है, वही आपका टॉलरेंस होता है। तो zero point zero four zero से हम zero point zero two eight को लेस करेंगे तो जो वैल्यू आएगी zero point zero four zero, zero point जीरो टू एट, दस में से आठ गया तो यहाँ बचा दो, यहाँ पे कितना बचा तीन, तीन में से दो गया तो आपका बचा कितना जीरो पॉइंट वन टू। तो क्वेश्चन में वही पूछ रहा है कि कौन सा साइज टॉलरेंस में है, तो चालीस आपका है, तो इसमें हम जब चालीस तो यह हो जाएगा चालीस zero point one two. Question number five है कि in the drawing the dimension of a hole is shown forty plus में जो प्लस में वैल्यू है जीरो पॉइंट जीरो टू एट और जो दूसरी वैल्यू है वो भी आपकी प्लस में है, तो which size of the following is within tolerance. एक ड्राइंग में होल की दर्शाई गई डायमेंशन चालीस मिलीमीटर है, निम्नलिखित में से कौन सा साइज टॉलरेंस में है। तो ये फ्रेंड सिंपल सा है, आपका जो चालीस है वो भी इसके अंतर्गत नहीं है और बी ऑप्शन भी टॉलरेंस के बाहर है, सी ऑप्शन जो है वह आपका टॉलरेंस में है और डी है आपका वो भी टॉलरेंस जोन के बाहर है। तो इस क्वेश्चन में आपका सी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि interchangeability is normally applied for. Interchangeability का यानी कि अंतर परिवर्तनीयता का प्रयोग प्रायः किया जाता है। ऑप्शन ए पार्ट्स की मरम्मत के लिए, या मास प्रोडक्शन के लिए, या फिर सिंगल पीस उत्पादन के लिए, या फिर ऑल ऑफ the above. तो फ्रेंड इंटरचेंजेबिलिटी का मैक्सिमम उपयोग बहु उत्पादन यानी कि मास प्रोडक्शन के लिए करते हैं। बी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है bilateral tolerance is fixed. Bilateral tolerance fix की जाती है। फर्स्ट ऑप्शन है on upper side of the basic size, basic size के ऊपर की ओर। ऑप्शन बी है on lower size side of the basic size, basic size के नीचे की ओर। या सी ऑप्शन है on any one side of the basic size, basic size के किसी एक ओर। या फिर डी ऑप्शन है on both sides upper and lower of the basic size, basic size के दोनों ओर ऊपर व नीचे। तो आपका जो फ्रेंड अभी मैंने ऊपर इसको क्लियर किया था जो आपका बायलेटरल टॉलरेंस होता है वह बेसिक साइज के दोनों ओर ऊपर व नीचे प्लस और माइनस दोनों में होता है। इसमें आपका डी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर एट है कि as per B I S system of limits and fits there are eighteen grades of tolerance represented by number symbols from. Limits और फिट्स के बी आई एस सिस्टम के अनुसार अट्ठारह ग्रेडों की टॉलरेंस को नंबर चिन्हों द्वारा संबोधित किया जाता है। सबसे पहले हम बी आई एस का फुल फॉर्म समझ लेते हैं। बी आई एस का फुल फॉर्म क्या होता है कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। इसको आप कॉपी में कहीं नोट कर लीजिए, ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कभी कभार टेक्निकल एग्जाम में। Bureau of Indian standard. Question में ही पूछा गया कि बी आई एस सिस्टम के अकॉर्डिंग 18 ग्रेडों की टॉलरेंस को नंबर चिन्हों द्वारा शो किया जाता है? तो दोस्तों वह होता है आपका I T zero one, I T zero, I T one, I T two से लेकर I T sixteen तक। तो इसमें आपका डी ऑप्शन करेक्ट है। लेकिन आपका बी एस आई के अकॉर्डिंग क्या होता है? बी एस आई के, बी एस आई सिस्टम के अकॉर्डिंग आपका जो टॉलरेंस के कुल ग्रेड होते हैं वह आपके 16 होते हैं और इसमें आपका 21 यानी कि 21 प्रकार का होल और 21 प्रकार का शाफ्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि question number 9, tolerance is given to the parts size to. Parts पर टॉलरेंस दी जाती है, किस लिए दी जाती है? इंक्रीज द प्रोडक्शन, उत्पादन बढ़ाने के लिए, या फिर आपका डिक्रीज द प्रोडक्शन, उत्पादन घटाने के लिए, या फिर आपका finish the component approximately, component को लगभग साइज में फिनिश करने के लिए, आपका produce the parts within the required permissible size error, parts को स्वीकृत त्रुटि वाले साइज के बीच बनाने के लिए। तो फ्रेंड जो पार्ट्स पर हम टॉलरेंस देते हैं, टॉलरेंस देने का मेन मकसद ये होता है कि आपका जो पार्ट्स है वह स्वीकृत त्रुटि वाले साइज के बीच बनाने के लिए ही टॉलरेंस दिया जाता है। डी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर टेंथ है कि the size of a component is given as 24, minus में वैल्यू दी गई है 0.1, what does minus zero point one indicates. एक कंपोनेंट का दिया गया साइज 24 आपकी माइनस में 0.1, इसमें पूछा गया कि जो आपका माइनस ज़ीरो पॉइंट वन है यह क्या शो कर रहा है। तो दोस्तों ये आपका लोअर डेविएशन शो है, यानी कि न्यूनतम विचलन है। न्यून विचलन होता क्या है कि जॉब के बेसिक साइज तथा एक्चुअल साइज के वास्तविक साइज, आपका जो बेसिक साइज होता है और एक्चुअल साइज का जो एल्जेब्रिक डिफरेंस होता है वह आपका डेविएशन कहलाता है। और डेविएशन आपका फ्रेंड टू टाइप्स का होता है। फर्स्ट होता है अपर डेविएशन एंड सेकंड होता है आपका लोअर डेविएशन। अपर डेविएशन क्या होता है? अपर डेविएशन को हम समझ लेते हैं कि मैक्सिमम लिमिट, आपका जो मैक्सिमम लिमिट है, मैक्सिमम लिमिट के अल्जेब्रिक डिफरेंस को हम अपर डेविएशन कहते हैं। और जो आपका लोअर डेविएशन होता है कि जॉब के बेसिक साइज, अपर डेविएशन में क्या होता है, जॉब के बेसिक साइज तथा मैक्सिमम लिमिट के अल्जेब्रिक डिफरेंस को हम अपर डेविएशन कहते हैं। और लोअर डेविएशन में हम जॉब के बेसिक साइज और मिनिमम साइज के अल्जेब्रिक डिफरेंस को ही हम मिनिमम डेविएशन या लोअर डेविएशन कहते हैं। तो आपका जो क्वेश्चन में माइनस ज़ीरो पॉइंट वन वैल्यू है यह आपकी लोअर डेविएशन यानी कि मिनिमम डेविएशन को शो कर रहा है, न्यूनतम विचलन। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
कि which one of the following is the clearance fit under the hole basis system. Hole basis system के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा क्लियरेंस फिट है? Twenty H seven oblique P six या twenty H seven oblique Z ग्यारह या oblique option C twenty E eight oblique G ग्यारह या आपका option D twenty H seven oblique G ग्यारह। तो दोस्तों आपका जो twenty H seven oblique G eleven है ये आपका क्लियरेंस फिट के अंतर्गत आता है। डी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है in hole basis system. In hole basis system में क्या होता है कि ऑप्शन दिया गया the size of the shaft is made constant, shaft का साइज स्थिर रखा जाता है या फिर आपका होल का साइज स्थिर रखा है। तो फ्रेंड होल बेसिस सिस्टम में क्या होता है कि फिट के अलाउंस देने की जो दो पद्धतियां होती है वो फर्स्ट होती है आपका सॉफ्ट बेसिस एंड सेकंड होता है आपका hole basis. Hole basis system में होल का जो साइज होता है वह कांस्टेंट रखा जाता है। बी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि best example for driving fit is, driving fit का उत्तम उदाहरण है। तो आपका फ्रेंड जो ड्राइविंग फिट का बेस्ट एग्जाम्पल है वह आपका शाफ्ट पर बॉल बियरिंग होता है। ए ऑप्शन करेक्ट है। ड्राइविंग फिट क्या होता है कि जब पुर्जों को एक दूसरे के अंदर हैमर की चोट से फिट किया जाए तो वहाँ पर आपका ड्राइविंग फिट होता है। ये फ्रेंड आपका तीन टाइप्स का होता है, लाइट, मीडियम और heavy driving fit. Question number fourteen देख लेते हैं कि best examples for shrinkage fit is, shrinkage fit का उत्तम उदाहरण है। Option A cart rim on wooden और वुडन रिम, बैलगाड़ी के पहिए पर रिम, या option B tyre on rail wheel, rail के पहिए पर टायर, या option C tyre on the bicycle rim, bicycle के रिम पर टायर, या option D fly wheel on the shaft, shaft पर चलाई गई व्हील। सो दोस्तों आपका जो श्रिंकेज फिट का बेस्ट एग्जाम्पल है वह आपका बैलगाड़ी के पहिए पर रिम, ए ऑप्शन एक करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि in the assemblies obtained by using the system of limits and fits the damage parts, limits और फिट्स के सिस्टम का प्रयोग करके प्राप्त की गई असेंबलियों में खराब हुए पार्ट्स को option A can not be replaced, बदला नहीं जा सकता, option B are required to be scrapped, या option C may be easily replaced without rejecting the assembly, assembly को बिना रिजेक्ट किए आसानी से बदला जा सकता है। सी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि in the B I S systems of limits and fits the standard range of size covered are, limits और फिट्स के बी आई एस सिस्टम में साइजों की कवर होने वाली जो स्टैंडर्ड रेंज है वह आपकी क्या है? तो वह आपकी जीरो से फाइव हंड्रेड है या twenty five to four four hundred M M है या जीरो टू हंड्रेड मिलीमीटर या आपका जीरो टू टेन मिलीमीटर है। तो लिमिट्स और फिट्स के बी आई एस सिस्टम में साइजों की कवर होने वाली जो स्टैंडर्ड रेंज है वह आपकी जीरो टू फाइव हंड्रेड मिलीमीटर है। आई होप फ्रेंड आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो रहे होंगे। तो फ्रेंड वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर करना ज़रूर ज़रूर कीजिएगा। और फ्रेंड अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर लें, जिससे आपको चैनल की सभी वीडियो का नोटिफिकेशन कंटिन्यू मिलता रहेगा। बी आई एस पद्धति के अनुसार फिट्स के कितने वर्ग होते हैं, इसको मैंने अभी ऊपर आपसे क्लियर भी किया था। तो फ्रेंड बी आई एस सिस्टम के अकॉर्डिंग जो आपके फिट्स के तीन वर्ग होते हैं, वह होते हैं आपके क्लियरेंस फिट, ट्रांजिशन फिट और interference fit. A option correct है। क्वेश्चन नंबर 18 है, in the B I S of limits and fits 25 hole deviation are specified by using. Limits और फिट्स की बी आई एस सिस्टम में 25 होल विचलनें डैश का प्रयोग करके निर्दिष्ट की जाती है, स्मॉल लेटर से या कैपिटल लेटर से या स्मॉल लेटर्स विद टॉलरेंस या स्मॉल लेटर्स विद नंबर। तो दोस्तों वह आपका कैपिटल लेटर्स का प्रयोग करके निर्दिष्ट की जाती हैं। बी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 19 है, the first step of quality control is the product specification, one whose opinion is the product specification based. Quality control में पहला चरण उत्पादन की स्पेसिफिकेशन है, किसके विचार पर उत्पादन की विशेष उल्लेख आधारित है? ऑप्शन ए मार्केटिंग विभाग, मार्केटिंग डिपार्टमेंट या कंज्यूमर या उपभोक्ता प्रयोग करने वाली, ऑप्शन सी सेल्स डिपार्टमेंट बिक्री विभाग या आपका डी ऑप्शन सर्विसिंग डिपार्टमेंट। तो दोस्तों वह आपका क्वालिटी कंट्रोल में पहला चरण उत्पादन की स्पेसिफिकेशन होता है, वह आपका कंज्यूमर के विशेष उल्लेख पर आधारित होता है। बी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 20 है, mass produced component should be interchangeable, one of the following is the most important factor required to achieve the interchangeability in mass production. Option A dimension accuracy या डायमेंशन परिशुद्धता, या ऑप्शन बी मानकीकरण, या आपका ऑप्शन सी जियोमेट्रिकल परिशुद्धता, या option D surface finish. So दोस्तों आपका जो बहु उत्पादन द्वारा बनाए गए कंपोनेंट्स को इंटरचेंजेबल होना चाहिए।
बहु उत्पादन द्वारा बनाए गए कंपोनेंट्स को इंटरचेंजेबल होना होना चाहिए और बहु उत्पादन में इंटरचेंजेबिलिटी प्राप्त करने का निम्नलिखित में से कौन सा एक गुण महत्वपूर्ण साधन है? सो दोस्तों वह आपका मानकीकरण होता है। बी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 21 है, लिमिट्स और फिट्स के बीआईएस सिस्टम में टॉलरेंस के ग्रेड को नंबरों द्वारा प्रकट करते हैं। In the BIS system of limits and fits the grade of tolerance are represented by number and there are 18 grade of tolerance. तो फ्रेंड आपका जो लिमिट्स और फिट्स के बीआईएस सिस्टम होता है उसमें टॉलरेंस का जो ग्रेड नंबरों द्वारा शो करते हैं वह आपका 18 ग्रेड ऑफ टॉलरेंस होता है। ए ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 22 है, a hole whose lower deviation is zero is called basic hole, which one of the following letter indicate basic hole. एक होल जिसकी न्यूनतम विचलन जीरो होती है को बेसिक होल कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अक्षर बेसिक होल को प्रकट करता हुआ आपका कैपिटल एच होता है, जो कि डी ऑप्शन में है। डी ऑप्शन करेक्ट है। The company which does most production shall have following important strategy. बहुउत्पादन करने वाली कंपनी निम्नलिखित महत्वपूर्ण योजना अपनाएगी। सेलेक्टिव असेंबली या इंटरचेंजेबिलिटी या आपका मैसिव मशीनरी, अति विशाल मशीनरी या आपका लार्ज कैपिटल इन्वेस्टमेंट, बृहत पूंजी निवेश। तो बहुउत्पादन यानी कि मास प्रोडक्शन करने वाली कंपनी निम्नलिखित में से आपका जो इम्पोर्टेंट स्ट्रेटजी है वह आपकी इंटरचेंजेबिलिटी है। इंटर यानी कि अंतर परिवर्तनीयता को अपनाएगी। बी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 24 है, this is the total amount that the feature on the actual part is allowed to vary from what is specified by dimension. वह कुल मात्रा जिसके वास्तविक भाग के फीचर की विमा द्वारा निर्दिष्ट मात्रा से भिन्न होने की अनुमति है वह है अलाउंस है या आपका टॉलरेंस है या स्पेसिफिकेशन विनिर्देशन या फिर आपका डिफरेंस। तो आपका टॉलरेंस होता है। क्वेश्चन नंबर 25 है, the sorry two extreme permissible size between which the actual size is content is called. दो चरम अनुज्ञेय नापों के बीच जो वास्तविक नाप अंतर्विष्ट है उसे हम क्या कहते हैं? सो दोस्तों उसे हम लिमिट ऑफ साइज यानी कि नाप की सीमा कहते हैं। सी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 26 है कि which of the following is not interference fit. निम्नलिखित में से कौन सा व्यतिकरण फिट नहीं है? श्रिंक फिट या आपका हैवी ड्राइविंग फिट या लार्ज ड्राइव फिट या रनिंग फिट। तो आपका जो रनिंग फिट है वह, वह एक व्यतिकरण फिट यानी कि इंटरफेरेंस फिट नहीं है। क्वेश्चन नंबर 27 है, In dash fit there is a positive allowance between the largest possible shaft and the smallest possible hole. Fit में सबसे बड़े शाफ्ट और सबसे छोटे संभाव के बीच जो धनात्मक छूट है वह आपकी क्लियरेंस कहलाती है, जो कि आपका सी ऑप्शन में है। सी ऑप्शन आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 28 है, a limit system in which hole is constant member different fit are allowed are obtain by varying the size of the shaft is called. क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि एक सीमा प्रणाली में जिसमें आपका जो होल है वह कांस्टेंट है एंड शाफ्ट के साइज को बदलने के द्वारा विभिन्न फिट प्राप्त किए जाने को कहते हैं, तो वह आपका होल बेसिस सिस्टम के अंतर्गत होता है, जो कि बी ऑप्शन है। क्वेश्चन इस तरह क्वेश्चन आपको कंफ्यूज नहीं होना है। क्या होता है कि क्वेश्चन को कई बार घुमा के पूछ लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 29 है कि which type of tolerance is provided in drilling mostly. Drilling machine में अधिकतर किस प्रकार का टॉलरेंस प्रदान किया जाता है? यूनिलेटरल टॉलरेंस या बाइलेटरल टॉलरेंस या डायमेंशनल टॉलरेंस या फिर आपका नन ऑफ the एवं उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड ड्रिलिंग मशीन में जो मोस्टली टॉलरेंस दिया जाता है वह यूनिलेटरल टॉलरेंस दिया जाता है। ए ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 30 है, is the difference between the maximum limit of size and the minimum limit of size. आकार की अधिकतम सीमा तथा आकार की न्यूनतम सीमा के अंतर को कहते हैं, तो उसे हम टॉलरेंस यानी कि सहिष्णुता कहते हैं। फ्रेंड इसके पहले मैंने एक लिमिट फिट और टॉलरेंस से रिलेटेड एक और वीडियो बनाई थी, जिसमें उस क्लास में मैंने फिगर से रिलेटेड क्वेश्चन को आपसे क्लियर किया था। तो फ्रेंड उस वीडियो को आप ज़रूर वॉच कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट है, what is the advantage of mass production. बड़े पैमाने पर उत्पादन के क्या बेनिफिट्स हैं, क्या फ़ायदे हैं? Option A cost and time reduced for manufacturing, विनिर्माण के लागत और समय कम हो गया, तो आपका ए ऑप्शन करेक्ट है। बी ऑप्शन आपका इससे मास प्रोडक्शन के कोई फ़ायदे नहीं हैं। जिग्स एंड फिक्चर आर, ये भी एक कोई फ़ायदे नहीं है। Special purpose machinery machines are not necessary, ये भी आपका मास प्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं है। इसमें आपका ए ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 32 है कि the difference between maximum limit of size and its corresponding basic size of a component is. संघटक के अधिकतम साइज की सीमा तथा इसके आधार के बीच का अंतर होता है। Option A Actual deviation, upper deviation, lower deviation या टॉलरेंस। सो आपका जो maximum limit of size and its corresponding basic size of a component is, वह आपका अपर डेविएशन होता है। अभी मैंने इसको डेविएशन पॉइंट में इसे क्लियर किया था। बी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 33 है, if the dimension of a component is finished within the limits of size then it will be A oblique N. यदि संघटक की विमा साइज की सीमाओं के अंदर परिष्कृत की जाती है तो यह होगा बेसिक साइज, मिनिमम साइज या एक्सेप्टेबल साइज या आपका रिजेक्टेड साइज। तो वह दोस्तों वह आपका स्वीकृत साइज होता होगा, एक्सेप्टेबल साइज होगा। सी ऑप्शन करेक्ट है। The algebraic difference between the minimum limit and the basic size is called. न्यूनतम सीमा तथा मूल आकार के मध्य बीजीय अंतर को क्या कहते हैं? तो दोस्तों वह आपका लोअर डेविएशन होता है। सी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 35 है, the size based on which the dimension dimensional deviation are given is called. वह आकार जिसके आधार पर विमीय विचलन दिए जाते हैं डैश कहलाता है, बेसिक साइज। तो दोस्तों वह आपका बेसिक साइज कहलाता है। फ्रेंड आज की वीडियो से हम कुछ क्वेश्चन को अपने कम्युनिटी टैब में भी पोस्ट करेंगे वीडियो के दो घंटे अपलोडिंग होने के दो घंटे बाद। सो फ्रेंड आप उसमें जाके ईमानदारी से उस क्वेश्चन के राइट आंसर को वोटिंग ज़रूर कीजिएगा, जिससे आपको ये क्लियर होगा कि आपने जो वीडियो वॉच किया है उससे आपको कुछ बेनिफिट हुआ है कि नहीं। तो फ्रेंड आप हॉनेस्टली हमारे चैनल के कम्युनिटी टैब में जाकर जो भी क्वेश्चन पोस्ट किए जाते हैं उसका आप आंसर ज़रूर दिया करिएगा। इससे आपके अंदर कॉन्फिडेंस लेवल जो है वह इम्प्रूव होगा। तो I hope, मैं उम्मीद करता हूं कि आप हमारे कम्युनिटी टैब पर टैब पर जाकर क्वेश्चंस के जो राइट आंसर है उस पर वोटिंग ज़रूर करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 36 देख लेते हैं कि when tolerance is given on one side of the basic dimensional is called. जब एक भुजा के मूल विमा में सहिष्णुता दी सहिष्णुता दी जाती है तो इसे कहा जाता है, तो वह आपका यूनिलेटरल टॉलरेंस होता है। सी ऑप्शन करेक्ट है।
क्वेश्चन नंबर 37 है, in a hole and shaft tolerance system small letters indicates fundamental deviation of. एक छिद्र और सॉफ्ट प्रणाली में छोटे अक्षर मूल व्यतिकरण आपका जो होता है वह सॉफ्ट को शो करते हैं, तो इसमें आपका बी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 38 है, tolerance is given to the part size to parts पर सहिष्णुता दी जाती है। Option A increase the production, production बढ़ाने के लिए, या डिक्रीज द प्रोडक्शन उत्पादन घटाने के लिए, या finish the component approximately component को लगभग साइज में फिनिश करने के लिए। आपका D option produce the parts within the required permissible size error, parts को स्वीकृत त्रुटि वाले साइज के बीच बनाने के लिए पार्ट्स पर टॉलरेंस दिया जाता है। डी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 39 है, which one of the following is called clearance fit under the hole basis system. So friend sorry ये फ्रेंड आपका जो क्वेश्चन ये रिपीटेड हो गया है, इसमें आपका डी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 40 है, in the assembly obtained by using the system of limits and fits the damaged part. Limits और फिट्स के सिस्टम का प्रयोग करके प्राप्त की गई असेंबलियों में खराब हुए पार्ट को may be easily replaced without rejecting the assembly. संयोजन को बिना रिजेक्ट किए आसानी से बदला जा सकता है। सी ऑप्शन करेक्ट है। सो फ्रेंड आज की वीडियो आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी और फ्रेंड वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आगे के महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ जो कि एनसीएल एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं। तो फ्रेंड बने रहिए हमारे साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल सुपर टेक्नो में।